ओम शांति। आज बाबा के महावाक्य हैं, बच्चे तुम जब बाबा के पास आते हो तुम्हें सच्चा संत का संग मिलता है। संग तो बड़ी चीज होती है ना, क्योंकि कहा जाता जैसा संग व्यक्ति को मिलता है वैसा उस पर रंग चढ़ता है। जीवन में अच्छा संग मिले ये बहुत बड़ा भाग्य है, और अच्छा संग ना मिले तो अच्छा खानदानी का व्यक्ति भी गलत राह पर चल देता है। तो इसलिए भगवान का संग मिले, सच्चा संग मिले, सत्य की राह मिले और उस राह पर मैं चलूं, ये मेरा सौभाग्य है। भगवान का संग जैसा कोई संग होता नहीं। तो आज बाबा ने संग का महत्व भी हमें समझाया है। सुनते हैं बाबा के महावाक्य। मीठे बच्चे, बाप के पास तुम रिफ्रेश होने आते हो। यहाँ तुम्हें दुनियावी वाइब्रेशन से दूर सत का सच्चा संग मिलता है। दुनियावी बातों से हम एक तरह से किनारे कर हो जाता है। एक बाबा और सारा दिन ज्ञान की लेन देन, ज्ञान की बात, वातावरण वायुमंडल भी वही ज्ञान और योग से भरा हुआ, तो ये संग मिलता है। प्रश्न है, बाप बच्चों की उन्नति के लिए कौन सी एक राय देते हैं? मीठे बच्चे हैं, कभी भी आपस में संसारी झरमुई जगमुई की बातें नहीं करो। आपस में मिलते हैं तो बातचीत तो होगी, लेन देन होगा, तो आपस में मिलकर के फालतू वाहियात बातें नहीं करो। तेरी मेरी निंदा पर चिंतन, वो बातें नहीं करो। अक्सर करके कहा जाता, किसी से कहो थोड़ा ये काम करके जाओ तो सामने वाला कह देता है अरे टाइम नहीं आज तो, लेकिन ऐसी बातों में लगा दो तो दो घंटे पास हो जाता है, क्योंकि झरमुई जगमुई का इंटरेस्ट है, अंदर में रस है कानों को। तो बाबा कहते हैं इनसे दूर, इनसे बचो। कोई सुनाता है, अगर कोई सुनाता है तो मुझ आत्मा की विशेषता क्या हो, सुनी अनसुनी कर दो। पहली बात तो सुनो नहीं, दूसरी बात अगर कोई सुनाता भी है तो सुनी अनसुनी कर दो, एक कान से सुनो दूसरे से निकाल दो, अंदर जाने ही ना दो।
अच्छे बच्चे अपनी सर्विस की ड्यूटी पूरी कर बाबा की याद में मस्त रहते हैं। एक ही काम है, जो ड्यूटी मिली है वो ड्यूटी पूरी की और फ्री होते ही बस बाबा की याद। परंतु कई बच्चे, अब दूसरी तरफ आओ, कई बच्चे फालतू व्यर्थ बातें बहुत खुशी से सुनते सुनाते हैं। इसमें बहुत समय बर्बाद हो जाता, कितना टाइम वेस्ट हो जाता, फिर उन्नति नहीं होती, फिर आगे प्रोग्रेस उन्नति वो नहीं होती। आज बाबा ने हम बच्चों को कहा डबल ओम शांति कहें तो भी राइट है। मैं हूं आत्मा शांत स्वरूप। अब डबल ओम शांति कैसे राइट है? मैं हूं आत्मा शांत स्वरूप। जब मेरा धर्म ही है शांत, फिर जंगलों आदि में भटकने से शांति नहीं मिल सकती। बाप कहते मैं भी शांत स्वरूप हूं, आत्मा भी शांत, पिता परमात्मा भी शांति का दाता, शांति का सागर, शांत स्वरूप। ये तो बहुत सहज है, परंतु माया की लड़ाई होने के कारण थोड़ी डिफिकल्टी होती है। शांत स्वरूप है ये स्मृति भूल जाती है। कई अच्छे अनन्य बच्चे भूल जाते हैं क्योंकि बाप की याद पारे मिसल है, मरकरी जैसे एकदम फिसल जाती है, याद भूल जाती है। तो बाबा कहते अच्छे अच्छे बच्चे, अनन्य खास विशेष बच्चे, वो भी भूल जाते हैं क्योंकि याद भी ऐसी है मरकरी की तरह पारे मिसल निकल जाती बुद्धि से स्लिप, क्योंकि बाप की याद पारे मिसल है। स्कूल में तो जरूर नंबरवार होंगे ना, नंबर हमेशा स्कूल के गिने जाते हैं। सतयुग में कभी नंबर नहीं गिना जाता। ये स्कूल है, इसे समझने में भी बड़ी बुद्धि चाहिए। यहाँ पढ़ाई है, स्कूल है, ये बातें समझने के लिए बड़ी बुद्धि चाहिए। ऐसे नहीं कहेंगे शिव बाबा भक्ति करते हैं, वे किसकी भक्ति करेंगे? एक ही बाप है जिसको देह नहीं है, बाकी जो देहधारी हैं वह सब भक्ति करते हैं, क्योंकि रचना है ना, रचयिता है एक बाप। बाकी इन आंखों से जो कुछ भी देखा जाता है, चित्र आदि, वह सब है रचना। ये बातें घड़ी घड़ी भूल जाती हैं।
भगवानोवाच, जो पुजारी हैं उनको कभी पूज्य नहीं कह सकते। कलयुग में एक भी कोई पवित्र हो न सके। पूज्य देवी देवता धर्म की स्थापना भी सबसे ऊंच, ऊंचे ते ऊंच जो पूज्य है वही करते हैं। हम्म, सत्युग की स्थापना कौन करते हैं? जो ऊंचे ते ऊंच है। अभी सतगुरु मिला है जो पूज्य बनाते हैं। बाबा कहते हैं कलयुग में एक भी पवित्र पूज्य नहीं हो सकता, सब विकार से जन्म लेते हैं। रावण राज्य है ना, ये लक्ष्मी नारायण भी पुनर्जन्म लेते हैं, परंतु वह है पूज्य क्योंकि वहां रावण है नहीं। अक्षर कहते हैं, परंतु राम राज्य कब और रावण राज्य कब होता है ये कुछ भी पता नहीं। भले अक्षर का प्रयोग है, पता नहीं है राम राज्य कब होता, रावण राज्य कब होता। तुम इस समय पारस बुद्धि बन रहे हो, फिर उसमें भी कोई बीस परसेंट बने हैं, कोई पचास परसेंट बने हैं। बाबा ने समझाया है ये राजधानी स्थापन हो रही है। अभी ऊपर से नीचे बची हुई आत्माएं आ रही हैं। परम धाम से आत्माएं अभी भी नीचे आ रही हैं। सर्कस में कोई अच्छे अच्छे एक्टर्स भी होते हैं तो कोई हल्के भी होते हैं। ये तो बेहद की बात है। बाबा ने कहा है मधुबन में तुम बच्चे आते ही हो रिफ्रेश होने के लिए, ना कि हवा खाने के लिए। आत्मा रिफ्रेश होने के लिए जाती है ताकि पुरुषार्थ में फिर एक नई गति मिले। जो कर रहे थे उसमें कहीं ठहराव आ गया, मधुबन में जाते हैं रिफ्रेश, ताकि कोई नई गति पुरुषार्थ में आगे बढ़ सके। कोई पत्थर बुद्धि को ले आते हैं, फिर ऐसे भी कई बच्चे हैं मधुबन में आते हैं, अपने साथ में किसी ऐसे को ले आते हैं जड़ बुद्धि वाले को, तो वे दुनियावी वाइब्रेशन में रहते हैं। माया घड़ी घड़ी तुम्हारी बुद्धि को भगा देती है। यहाँ तो बाबा कशिश करते हैं, खींचते हैं। बाबा कभी भी कोई उल्टी बात नहीं करेंगे। भगवान बैठ के उल्टी बात थोड़ी करेंगे। बाप तो सत्य है। तुम यहाँ सत्य के संग में बैठे हो, दूसरे सब असत्य संग में हैं। तुम जानते हो सत्य एक ही बाप है। ये भगवान बैठ समझाते हैं, ना कि मनुष्य। इसलिए बाबा ने कहा था तुम्हारे जो चित्र हैं उन पर हमेशा लिखा हुआ हो भगवानोवाच, हमेशा लिखो त्रिमूर्ति शिव भगवानोवाच। बाबा ने पहले कहा भगवानोवाच, फिर उसको भी करेक्ट करके कहा त्रिमूर्ति शिव भगवानोवाच। सिर्फ भगवान कहने से भी मनुष्य मूंझेंगे, भगवान तो है निराकार, इसलिए त्रिमूर्ति जरूर लिखना है। उसमें सिर्फ शिव बाबा नहीं है, ब्रह्मा विष्णु शंकर तीनों ही नाम है। ब्रह्मा देवताएं नमः, फिर उनको गुरु भी कहते हैं। शिव शंकर एक कह देते हैं। अमर कथा भी है, तुम सब पार्वतियां हो, बाप तुम सब बच्चों को आत्मा समझ ज्ञान देते हैं। बाबा हम बच्चों को ज्ञान देते हैं, लेकिन एक ही स्मृति आत्मा। किसको ज्ञान दे रहे हैं? आत्माओं को। एक शिव बाबा है, ईश्वर भगवान आदि भी नहीं। शिव बाबा अक्षर बहुत मीठा है, यही अक्षर मीठा है। बाप खुद कहते हैं मीठे बच्चों, तो बाबा हुआ ना। बाबा समझाते हैं आत्माओं में ही संस्कार भरे जाते हैं, आत्मा निर्लेप नहीं है। निर्लेप होती तो पतित क्यों बनती? लेप छेप किस पे लग रहा है? आत्मा पर। अगर निर्लेप होती यानी पाप पुण्य का उस पे प्रभाव नहीं आता तो पतित कैसे कहलाती? पतित बनी ही है पाप करते करते, नीचे उतरते उतरते, पाप करते करते। जरूर लेप छेप लगता है तब तो पतित बनी। कहते भी हैं भ्रष्टाचारी, देवताएं हैं श्रेष्ठाचारी, उन्हों की महिमा गाते हैं। आप सर्वगुण संपन्न हो, हम नीच पापी हैं, इसलिए अपने को देवता कह नहीं सकते हैं। पापी नीच हैं तो देवता कैसे कहलाएंगे? अब बाबा हम मनुष्य को देवता बनाते हैं। गुरु नानक के भी ग्रंथ में महिमा है। सिख लोग कह देते हैं सत श्री अकाल। जो अकाल मूर्त है वही सच्चा सतगुरु है, तो उस एक को ही मानना चाहिए। कहते एक है, करते फिर दूसरा है। हम्म, कहेंगे सत श्री अकाल, तो बाबा कहते फिर एक को ही मानो, वही सच्चा सतगुरु है। अर्थ कुछ भी जानते नहीं है। अब बाप जो सतगुरु है, अकाल है, वे खुद बैठ समझाते हैं। श्री कृष्ण की राजाई होती है ना, लक्ष्मी नारायण बाद में नाम पड़ता है। वैकुंठ कहने से झट श्री कृष्ण याद आएगा, लक्ष्मी नारायण भी याद नहीं आता। वैकुंठ वासी कौन? श्री कृष्ण राधा याद आएगा, क्योंकि छोटा बच्चा श्री कृष्ण है। छोटा बच्चा पवित्र होता है। तुमने ये साक्षात्कार किया है। बच्चे कैसे जन्म लेते हैं, नर्स खड़ी रहती है, झट उठाया संभाला। बचपन, युवा, वृद्ध अलग अलग पार्ट बजता है। जो हुआ सो ड्रामा, जो जो आज तक चलता आया सो ड्रामा। उनमें कुछ भी संकल्प नहीं चलते, ये तो बना हुआ ड्रामा है। हमारा भी पार्ट बज रहा है ड्रामा प्लान अनुसार। माया की भी प्रवेशता होती है। अब फिर बाबा आगे समझाते हैं, बच्चे माया की भी प्रवेशता होती है, बाप की भी प्रवेशता होती है। बाप भी आधार ले ज्ञान सुनाते हैं, फिर माया विकारों की प्रवेशता भी आती है। कोई बाप की मत पर चलते हैं तो कोई रावण की मत पर। रावण क्या चीज है कभी देखा क्या? सिर्फ चित्र देखते हो, रावण का दस शीस वाला चित्र बना देते हैं, तो बाबा कहते हैं सिर्फ चित्र देखते हो। शिव बाबा का तो फिर ये रूप है, रावण का क्या रूप है? पांच विकार रूपी भूत जब आकर प्रवेश करते हैं तब रावण कहा जाता है। कितना स्पष्ट बाबा अर्थ समझाते हैं। ये है भूतों की दुनिया, असुरों की दुनिया। यहाँ तो शरीर भी आसुरी है, आत्मा सुधरते सुधरते पावन हो जाएगी, फिर ये खाल उतार देंगे, फिर तुमको सतो प्रधान खल मिल जाएगी, कंचन काया मिलेगी। सो तब जब आत्मा भी कंचन हो। अब तुम बच्चों की बुद्धि में आदि मध्य अंत की knowledge चक्कर लगाती रहती है, अंदर में ये सिमरन चलता रहता है, आता रहता है। फिर आज के महावाक्यों में वरदान है, मैं पन को बाबा में समा देने वाले निरंतर योगी सहज योगी भव। मैं पन को बाबा में समा देने वाले निरंतर योगी सहज योगी भव। जिन बच्चों का बाप से हर श्वास में प्यार है, कितनी बड़ी बात बाबा ने कही है, हर श्वास में बाबा से प्यार, हर श्वास में बाबा बाबा है, उन्हें योग की मेहनत नहीं करनी पड़ती है। याद का प्रूफ है। कभी मुख से मैं शब्द नहीं निकल सकता, बाबा बाबा ही निकलेगा। मैं पन बाबा में समा जाए। कौन करा रहा है? बाबा। हर बात में बाबा ने कराया, बाबा ही कराता है, बाबा हमारे साथ है।
बाबा बैकबोन है, बाबा ने कराया, बाबा सदा साथ है, तुम्ही के साथ रहना, चलना फिरना, ये इमर्ज रूप में स्मृति रहे, तब कहेंगे सहज योगी। बाबा की स्मृति सहज बनी रहे, अंदर ही अंदर। बाबा संग खाना, बाबा संग चलना, उठना बैठना, सारा कार्य किसके साथ? बाबा के साथ, तो कहलाएंगे सहज योगी। स्लोगन, मैं मैं करना माना माया रूपी बिल्ली का आह्वान करना। हम्म, तो क्या करेंगे आज से? मैं मैं समाप्त, क्योंकि मैं मैं करना माना माया रूपी बिल्ली को बुलाना। तो बाबा बाबा कहो, तो मैं की जगह क्या कहेंगे? बाबा बाबा कहो, तो माया भाग जाएगी। तो मैं नहीं बाबा, तो चलो बाबा के पास, बाबा के पास बैठे, बाबा को याद करें, तो माया आएगी नहीं। तो चलो बैठो स्मृति में बाबा की। ओम शांति।